अवुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम का जन्म 15 अक्टूबर 1931 को पंबन द्वीप पर, फिर मद्रास प्रेसिडेंसी में और अब तमिलनाडु राज्य में, तीर्थस्थल रामेश्वरम में एक तमिल मुस्लिम परिवार में हुआ था। उनके पिता जैनुलाब्दीन मकिया एक नाव के मालिक और एक स्थानीय मस्जिद के इमाम थे। उनकी मां अशियम्मा एक गृहिणी थी। उनके पिता के पास एक नौक थी जो हिंदू तीर्थयात्रियों को रामेश्वरम और अब निर्जन धनुषकोडी के बीच आगे पीछे ले जाती थी। कलाम चार भाइयों और उनके परिवार में एक बहन में सबसे छोटी थी। उनके पूर्वज धनी मार्किया व्यापारी और जमींदार थे, जिनके पास असंख्य संपत्तियाँ और बड़े पैमाने पर जमीन थी।
माराकाय तटीय तमिलनाडु और श्रीलंका में पाया जाने वाला एक मुस्लिम जातीय समूह है जो अरब व्यापारियों और स्थानीय महिलाओं के वंशज होने का दावा करता है। पारिवारिक व्यवसाय में मुख्य भूमि और द्वीप के बीच और श्रीलंका से किराने का व्यापार करना, साथ ही मुख्य भूमि और पंबन के बीच तीर्थयात्रियों को लाना ले जाना शामिल था। हालाँकि 1914 में मुख्य भूमि के लिए पंबन ब्रिज के खुलने के साथ व्यवसाय विफल हो गए और 1920 के दशक तक पैतृक घर के अलावा पारिवारिक भाग्य और संपत्तियाँ खो गईं। कलाम के जन्म के समय परिवार गरीबी से त्रस्त था। एक युवा लड़के के रूप में उन्हें परिवार की मामूली आय को बढ़ाने के लिए समाचार पत्र बेचना पड़ा।
अपने स्कूल के वर्षों में कलाम के ग्रेड औसत थे, लेकिन उन्हें एक प्रतिभाशाली और मेहनती छात्र के रूप में वर्णित किया गया था जिसमें सीखने की तीव्र इच्छा थी। उन्होंने अपनी पढ़ाई, विशेषकर गणित पर घंटों समय बिताया। Schwartz higher secondary school, Ramanathapuram में अपनी शिक्षा पूरी करने के बाद Kalam Saint Joseph college, Tiruchirappalli में पढ़ने चले गए, जो उस समय मद्रास विश्वविद्यालय से संबद्ध था, जहां से उन्होंने उन्नीस सौ चौवन में भौतिकी में स्नातक की उपाधि प्राप्त की। वो चले गए। 1955 में मद्रास इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में एरोस्पेस इंजीनियरिंग की पढ़ाई की।
जब कलाम एक वरिष्ठ वर्ग के प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे, डीन उनकी प्रगति की कमी से असंतुष्ट थे और उन्होंने अगले तीन दिनों के भीतर परियोजना समाप्त नहीं होने पर उनकी छात्रवृत्ति रद्द करने की धमकी दी। कलाम ने समय सीमा को पूरा किया, जिससे डीन प्रभावित हुए, जिन्होंने बाद में उनसे कहा, मैं तुम्हें तनाव में डाल रहा था और एक कठिन समय सीमा को पूरा करने के लिए कह रहा था। वो लड़ाकू पायलट बनने के अपने सपने को हासिल करने से चूक गए, क्योंकि क्वालिफायर में वह नौवें स्थान पर थे और भारतीय वायुसेना में केवल आठ स्थान उपलब्ध थे।
1960 में मद्रास इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से स्नातक होने के बाद कलाम रक्षा अनुसंधान और विकास सेवा डीआरडीएस के सदस्य बनने के बाद एक वैज्ञानिक के रूप में रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन, प्रेस सूचना ब्यूरो, भारत सरकार द्वारा के वैमानिकी विकास प्रतिष्ठान में शामिल हो गए। कोष्टक डॉट। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत एक छोटे होवरक्राफ्ट को डिजाइन करके की, लेकिन डीआरडीओ में अपनी नौकरी के विकल्प को लेकर वे असमंजस में रहे।
कलाम प्रसिद्ध अंतरिक्ष वैज्ञानिक विक्रम साराभाई के अधीन काम करते हुए INCOSPAR में शामिल हो गए। Thumba equatorial rocket launching station TERLS के पहले निदेशक एच एस मूर्ति द्वारा उनका साक्षात्कार लिया गया और उन्हें इसरो में भर्ती किया गया।
उन्नीस सौ उनहत्तर में कलाम को भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो में स्थानांतरित कर दिया गया, जहां वो भारत के पहले सैटेलाइट लॉन्च वाहन एस एल वी तीन के परियोजना निदेशक थे, जिसने जुलाई 1980 में रोहिणी उपग्रह को निकट पृथ्वी की कक्षा में सफलतापूर्वक तैनात किया था। कलाम ने पहली बार 1965 में डीआरडीओ में स्वतंत्र रूप से एक विस्तार योग्य रॉकेट परियोजना पर काम शुरू किया था। उन्नीस सौ उनहत्तर में कलाम को सरकार की मंजूरी मिली और उन्होंने अधिक इंजीनियरों को शामिल करने के लिए कार्यक्रम का विस्तार किया।
उन्नीस से 1964 में उन्होंने वर्जीनिया के हैम्पटन में नासा के लैंगली रिसर्च सेंटर का दौरा किया, ग्रीनबेल्ट, मैरीलैंड में गोडार्ड स्पेस फ्लाइट सेंटर और वॉलॉप्स उड़ान सुविधा। 1970 और 1990 के दशक के बीच कलाम ने ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान पीएसएलवी और एसएलवी तीन परियोजनाओं को विकसित करने का प्रयास किया, जो दोनों सफल साबित हुए।
कलाम को आमंत्रित किया गया था। राजा रमन्ना ने टीबीआरएल के प्रतिनिधि के रूप में देश के पहले परमाणु परीक्षण स्माइलिंग बुद्धा को देखने के लिए आमंत्रित किया था, भले ही उन्होंने इसके विकास में भाग नहीं लिया था। 1970 के दशक में कलाम ने दो परियोजनाओं, प्रोजेक्ट डेविल और प्रोजेक्ट वैलिएंट का भी निर्देशन किया, जिसमें सफल एसएलवी कार्यक्रम की तकनीक से बैलिस्टिक मिसाइल विकसित करने की मांग की गई थी। केंद्रीय मंत्रिमंडल की अस्वीकृति के बावजूद प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने कलाम के निर्देशन में अपनी विवेकाधीन शक्तियों के माध्यम से इन एरोस्पेस परियोजनाओं के लिए गुप्त धन आवंटित किया।
कलाम ने इन वर्गीकृत एरोस्पेस परियोजनाओं की वास्तविक प्रकृति को छुपाने के लिए केंद्रीय मंत्रिमंडल को समझाने में एक अभिन्न भूमिका निभाई। उनके शोध और शैक्षिकी नेतृत्व ने उन्हें 1980 के दशक में बहुत प्रसिद्धि और प्रतिष्ठा दिलाई, जिसने सरकार को उनके निर्देशन में एक उन्नत मिसाइल कार्यक्रम शुरू करने के लिए प्रेरित किया। कलाम और रक्षा मंत्री के धातु विज्ञानी और वैज्ञानिक सलाहकार डॉक्टर वी एस अरुणाचलम ने एक के बाद एक योजनाबद्ध मिसाइलों को लेने के बजाय मिसाइलों के तरकश के एक साथ विकास के प्रस्ताव पर तत्कालीन रक्षा मंत्री आर वेंकटरमन के सुझाव पर काम किया।
आर वेंकटरमन ने integrated guided missile development programme IGMDP नामक मिशन के लिए तीन रुपये और अठासी पैसे बिलियन आवंटित करने के लिए कैबिनेट की मंजूरी दिलाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और कलाम को मुख्य कार्यकारी नियुक्त किया। कलाम ने मिशन के तहत कई मिसाइलों को विकसित करने में प्रमुख भूमिका निभाई, जिनमें मध्यम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि और सतह से सतह पर मार करने वाली सामरिक मिसाइल पृथ्वी शामिल हैं। हालांकि परियोजनाओं की कुप्रबंधन और लागत और समय की अधिकता के लिए आलोचना की गई है।
कलाम ने जुलाई उन्नीस सौ बानवे से दिसंबर 1999 तक प्रधानमंत्री के मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार और रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन के सचिव के रूप में कार्य किया। इस अवधि के दौरान पोखरण द्वितीय परमाणु परीक्षण आयोजित किए गए, जिसमें उन्होंने एक गहन राजनीतिक और तकनीकी भूमिका निभाई। परीक्षण चरण के दौरान कलाम ने राजगोपाला चिदम्बरम के साथ मुख्य परियोजना समन्वयक के रूप में कार्य किया। इस अवधि के दौरान कलाम के मीडिया कवरेज ने उन्हें देश का सबसे प्रसिद्ध परमाणु वैज्ञानिक बना दिया।
हालाँकि, साइट परीक्षण के निदेशक के संथानम ने कहा कि थर्मोन्यूक्लियर बम फिजेल था और गलत रिपोर्ट जारी करने के लिए कलाम की आलोचना की। कलाम और चिदम्बरम दोनों ने दावों को खारिज कर दिया।
उन्नीस सौ अट्ठानवे में हृदय रोग विशेषज्ञ सोमा राजू के साथ कलाम ने एक कम लागत वाला कोरोनरी स्टेंट विकसित किया, जिसका नाम कलाम राजू स्टेंट रखा गया। 2012 में दोनों ने ग्रामीण क्षेत्रों में स्वास्थ्य देखभाल के लिए एक मजबूत टैबलेट कंप्यूटर डिजाइन किया, जिसे कलाम राजू टैबलेट नाम दिया गया।
कलाम ने के आर नारायणन के बाद भारत के ग्यारहवें राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया। उन्होंने 2002 के राष्ट्रपति चुनाव में 922, आठ इलेक्टोरल वोट के साथ जीत हासिल की, जो लक्ष्मी सहगल द्वारा जीते गए 107, तीन सौ छियासठ वोटों से अधिक था। उनका कार्यकाल 25 जुलाई 2002 से 25 जुलाई 2007 तक रहा। 10 जून 2002 को राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए, जो उस समय सत्ता में था, ने व्यक्त किया कि वे कलाम को राष्ट्रपति पद के लिए नामांकित करेंगे और समाजवादी पार्टी और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी दोनों ने उनका समर्थन किया। उम्मीदवारी समाजवादी पार्टी द्वारा कलाम के लिए अपने समर्थन की घोषणा के बाद नारायणन ने पद के लिए दूसरा कार्यकाल नहीं लेने का फैसला किया और मैदान खाली कर दिया। कलाम ने अपनी उम्मीदवारी की घोषणा के बारे में कहा, मैं सचमुच अभिभूत हूँ। इंटरनेट और अन्य मीडिया में हर जगह मुझसे एक संदेश मांगा गया है। मैं सोच रहा था कि इस समय मैं देश की जनता को क्या संदेश दे सकता हूँ। 18 जून को कलाम ने वाजपेयी और अपने वरिष्ठ कैबिनेट सहयोगियों के साथ भारतीय संसद में अपना नामांकन पत्र दाखिल किया।
राष्ट्रपति चुनाव के लिए संसद और राज्य विधानसभाओं में मतदान 15 जुलाई 2002 को शुरू हुआ। मीडिया ने दावा किया कि चुनाव एकतरफा था और कलाम की जीत तय थी। गिनती 18 जुलाई को हुई थी। कलाम आसान जीत के साथ भारतीय गणराज्य के ग्यारहवें राष्ट्रपति बने और 25 जुलाई को शपथ लेने के बाद राष्ट्रपति भवन चले गए। कलाम भारत के तीसरे राष्ट्रपति थे जिन्हें भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान, भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। राष्ट्रपति बनने से पहले सर्वपल्ली राधाकृष्णन उन्नीस सौ चौवन और जाकिर हुसैन उन्नीस भारत रत्न के पहले प्राप्तकर्ता थे जो बाद में राष्ट्रपति बने। भारत के राष्ट्रपति वो राष्ट्रपति भवन पर कब्जा करने वाले पहले वैज्ञानिक और पहले स्नातक भी थे।
राष्ट्रपति के रूप में अपने कार्यकाल के दौरान उन्हें प्यार से जनता के राष्ट्रपति के रूप में जाना जाता था। उनका कहना था कि लाभ के पद विधेयक पर हस्ताक्षर करना उनके कार्यकाल के दौरान लिया गया सबसे कठिन निर्णय था। अपने कार्यकाल के दौरान उन्हें सौंपी गई 21 दया याचिकाओं में से 20 के भाग्य का फैसला करने में निष्क्रियता के लिए कलाम की आलोचना की गई थी। भारत के संविधान का अनुच्छेद बहत्तर भारत के राष्ट्रपति को मौत की सजा पाए दोषियों को माफी देने और उनकी मौत की सजा को निलंबित करने या कम करने का अधिकार देता है।
कलाम ने राष्ट्रपति के रूप में अपने पाँच साल के कार्यकाल में केवल एक दया याचिका पर कार्रवाई की, जिसमें बलात्कारी धनंजय चटर्जी की याचिका को खारिज कर दिया, जिसे बाद में फांसी दे दी गई।
शायद सबसे उल्लेखनीय याचिका अफजल गुरु की थी, जो एक कश्मीरी आतंकवादी था, जिसे दिसंबर 2001 में भारतीय संसद पर हमले की साजिश का दोषी ठहराया गया था और 2004 में भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने मौत की सजा सुनाई थी। सजा सुनाए जाने के दौरान 20 अक्टूबर 2006 को निष्पादित होने वाली थी। उसकी दया याचिका पर लंबित कार्रवाई के परिणामस्वरूप उसे मृत्युदंड पर ही रखा गया। उन्होंने 2005 में बिहार में राष्ट्रपति शासन लगाने का विवादास्पद निर्णय भी लिया। सितंबर 2003 में पीजीआई चंडीगढ़ में एक इंटरैक्टिव सत्र में कलाम ने देश की जनसंख्या को ध्यान में रखते हुए भारत में समान नागरिक संहिता की आवश्यकता का समर्थन किया। अपने कार्यकाल के अंत में 20 जून 2007 को कलाम ने कार्यालय में दूसरे कार्यकाल पर विचार करने की इच्छा व्यक्त की, बशर्ते 2007 के राष्ट्रपति चुनाव में उनकी जीत के बारे में निश्चितता हो। हालाँकि, दो दिन बाद, उन्होंने ये कहते हुए दोबारा राष्ट्रपति चुनाव नहीं लड़ने का फैसला किया कि वह किसी भी राजनीतिक प्रक्रिया में राष्ट्रपति भवन को शामिल करने से बचना चाहते हैं। उन्हें संयुक्त राष्ट्रीय प्रगतिशील गठबंधन की नेता जे जयललिता और समन्वयक चंद्रबाबू नायडू, अन्य नेताओं मुलायम सिंह यादव और ओम प्रकाश चौटाला नामक तीसरे मोर्चे द्वारा प्रस्तावित किया गया था, लेकिन उन्हें वाम दलों, शिवसेना और यूपीए के घटक दलों का समर्थन नहीं मिला। नवीनीकृत अधिदेश प्राप्त करने के लिए।
24 जुलाई 2012 को बारहवीं राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल का कार्यकाल समाप्त होने के करीब अप्रैल में मीडिया रिपोर्टों में दावा किया गया कि कलाम को उनके दूसरे कार्यकाल के लिए नामांकित किए जाने की संभावना है। रिपोर्टों के बाद सोशल नेटवर्किंग साइटों पर कई लोगों ने उनकी उम्मीदवारी का समर्थन किया। भाजपा ने संभावित रूप से उनके नामांकन का समर्थन किया, सत्यापन में विफल, ये कहते हुए कि अगर तृणमूल कांग्रेस, समाजवादी पार्टी और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने उन्हें 2012 के राष्ट्रपति चुनाव के लिए प्रस्तावित किया तो पार्टी अपना समर्थन देगी। चुनाव से एक महीने पहले मुलायम सिंह यादव और ममता बनर्जी ने भी कलाम के प्रति अपना समर्थन व्यक्त किया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने 2012 में कलाम के नामांकन का विरोध किया।
कुछ दिनों बाद मुलायम सिंह यादव पीछे हट गए और ममता बनर्जी अकेली समर्थक रह गईं। 18 जून 2012 को कलाम ने 2012 का राष्ट्रपति चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया। उन्होंने ऐसा न करने के अपने निर्णय के बारे में कहा, अनेक अनेक नागरिकों ने भी यही इच्छा व्यक्त की है। ये केवल मेरे प्रति उनके प्यार और स्नेह और लोगों की आकांक्षा को दर्शाता है। मैं वास्तव में इस समर्थन से अभिभूत हूँ। यह उनकी इच्छा है। मैं इसका सम्मान करता हूँ। मैं उन्हें मुझ पर भरोसा जताने के लिए धन्यवाद देना चाहता हूँ। 2011 में कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र पर उनके रुख को लेकर कलाम की नागरिक समूहों द्वारा आलोचना की गई थी। उन्होंने परमाणु ऊर्जा संयंत्र की स्थापना का समर्थन किया और उन पर स्थानीय लोगों से बात न करने का आरोप लगाया गया। प्रदर्शनकारी उनकी यात्रा के प्रति शत्रुतापूर्ण थे क्योंकि वे उन्हें एक परमाणु समर्थक वैज्ञानिक के रूप में देखते थे और संयंत्र की सुरक्षा सुविधाओं के संबंध में उनके द्वारा दिए गए आश्वासनों से प्रभावित नहीं थे।
मई 2012 में कलाम ने भारत के युवाओं के लिए What can I give movement नामक एक कार्यक्रम शुरू किया, जिसका मुख्य विषय भ्रष्टाचार को हराना था।
27 जुलाई 2015 को कलाम ने भारतीय प्रबंधन संस्थान शिलोंग में एक रहने योग्य ग्रह पृथ्वी का निर्माण विषय पर व्याख्यान देने के लिए शिलोंग की यात्रा की। सीढ़ियां चढ़ते समय उन्हें कुछ असुविधा महसूस हुई, लेकिन थोड़े आराम के बाद वे सभागार में प्रवेश करने में सक्षम हो गए। भारतीय समयानुसार शाम लगभग छह बज के पैंतीस मिनट बजे अपने व्याख्यान के केवल पाँच मिनट बाद वो गिर पड़े। गंभीर हालत में उन्हें पास के बैथनी अस्पताल ले जाया गया। आगमन पर उनमें नाड़ी या जीवन के किसी अन्य लक्षण का अभाव था। गहन चिकित्सा इकाई में रखे जाने के बावजूद कलाम की शाम पौने आठ बजे अचानक हृदयघात से मृत्यु की पुष्टि की गई। आईएसटी कथित तौर पर अपने सहयोगी सृजन पाल सिंह को लिखे उनके अंतिम शब्द थे, मजाकिया आदमी, क्या तुम ठीक हो?
उनकी मृत्यु के बाद कलाम के शरीर को भारतीय वायुसेना के हेलीकॉप्टर द्वारा शिलोंग से गुवाहाटी ले जाया गया, जहां से इसे 28 जुलाई की सुबह वायुसेना सी 130 जे हरक्यूलिस में नई दिल्ली ले जाया गया। उड़ान उस दोपहर पालम एयर बेस पर उतरी और राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और भारतीय सशस्त्र बलों के तीन सेवा प्रमुखों ने उनका स्वागत किया, जिन्होंने कलाम के शरीर पर पुष्पांजलि अर्पित की। उसके बाद उनके शरीर को भारतीय ध्वज से लपेटी गई एक बंदूक गाड़ी पर रखा गया और 10 राजाजी मार्ग स्थित उनके दिल्ली निवास पर ले जाया गया। वहां पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह, कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी और उपाध्यक्ष राहुल गांधी और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री अखिलेश यादव सहित जनता और कई गणमान्य लोगों ने श्रद्धांजलि अर्पित की।
29 जुलाई की सुबह भारतीय ध्वज में लिपटे कलाम के शरीर को पालम एयरबेस ले जाया गया और वायुसेना के सी 130 जे विमान में मदुरै ले जाया गया, जो उस दोपहर मदुरै हवाई अड्डे पर पहुंचा। हवाई अड्डे पर उनके पार्थिव शरीर का स्वागत तीनों सेनाओं के प्रमुखों और राष्ट्रीय एवं राज्य के गणमान्य लोगों ने किया, जिनमें कैबिनेट मंत्री मनोहर पर्रिकर, वेंकैया नायडू, पोन राधाकृष्णन और तमिलनाडु और मेघालय के राज्यपाल के रोसैया और वी शनमुगनाथन शामिल थे। एक संक्षिप्त समारोह के बाद कलाम के पार्थिव शरीर को वायुसेना के हेलीकॉप्टर द्वारा मंडपम शहर ले जाया गया, जहां से इसे सेना के ट्रक में उनके गृहनगर रामेश्वरम ले जाया गया। रामेश्वरम पहुंचने पर उनके पार्थिव शरीर को स्थानीय बस स्टेशन के सामने एक खुले क्षेत्र में रखा गया ताकि जनता रात आठ बजे तक उन्हें अंतिम श्रद्धांजलि दे सके। उस शाम 30 जुलाई 2015 को पूर्व राष्ट्रपति को पूरे राजकीय सम्मान के साथ रामेश्वरम के पेई करुम्बू मैदान में दफनाया गया। अंतिम संस्कार में 350 000 से अधिक लोग शामिल हुए, जिनमें प्रधानमंत्री, तमिलनाडु के राज्यपाल और कर्नाटक, केरल और आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री शामिल थे।